मेरा दिमाग नहीं चल रहा, बहुत सारे सवाल हैं।
ठीक है तो पूछ लो नाज़ली।
आखिर मैं ही क्यों? मतलब मैं क्यों?
हर कोई यही समझता है कि हमारे बीच कुछ है। पहली सुनवाई याद है तुम्हें? उन्होंने बोला था कि हमारे बीच में कुछ है। सब लोग इस झूठ पर आसानी से यकीन कर लेंगे।
इतना यकीन मत करो, लोग ये भी जानते हैं कि अब हम अलग हो चुके हैं। मतलब अब यकीन कौन करेगा इस बात पे?
तुम ये सब मत सोचो अभी से। मैं सिर्फ जानना चाह रहा हूं कि हाँ या ना। ये मुझ पर एहसान होगा तुम्हारा।
मेरा एहसान?
मैंने बुलत को कैसे खोया है ये क्लियर है। अब मैं तुम्हें मौका दे रहा हूं गलती सुधारने का।
अगर मैं तुमसे शादी कर लूं तो तुम मुझे माफ कर दोगे?
मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, मैं बस एक मौका दे रहा हूं। शादी कर लोगी तो माफ कर दूंगा, ऐसा तो नहीं कहा मैंने।
ऐसा इंसान जिस पे आप गुस्सा हो और उसे माफ नहीं कर सकते, उससे शादी कौन कर सकता है?
बुलत के लिए ये करना जरूरी है, उसको हक्कान के हाथों नहीं छोड़ सकता मैं। अगर तुम उसके लिए थोड़ा सा भी अच्छा चाहती हो तो।
एक मिनट, थोड़ा सा क्या मतलब? मैं बुलूत से बहुत प्यार करती हूँ, बुलूत में मेरी जान है। मगर तुम शादी की बात कर रहे हो, वो भी नकली शादी। मैं फिर से एक बार झूठ नहीं बोलना चाहती। मुझे पता है झूठ का एंड अच्छा नहीं होता।
मैंने अपना प्रपोजल रख दिया है, शर्त भी है। जवाब चाहिए मुझे।
मुझे थोड़ा सा सोचने की जरूरत है।
सोचो सोचो, मगर हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है। जितनी जल्दी हो जाए उतना अच्छा है।
नाज़ली मेरी जान, कॉफ़ी चाय वगैरह कुछ भी लोगे आप लोग? क्योंकि मैं देख रही हूँ कि काफ़ी देर से आप लोग बातें कर रहे हैं यहाँ बैठे हुए।
नहीं नहीं फतोश, इसकी जरूरत नहीं है, कल बात करते हैं।
क्या बात कर रहे थे तुम लोग? हो बताओ ना कि क्या बात हो रही थी। ठीक तो हो ना तुम नाज़ली?
हाँ ठीक हूँ, बहुत देर हो गई है, चलो रेस्टोरेंट बंद करके घर चलते हैं।
ओ।
पुलिस ये सोचती है कि हक्कान बेकसूर है इस केस में। उन्होंने केस बंद कर दिया है और सारा इल्जाम उस मरे हुए इंसान पर डाल दिया है, जलाल और रसूल।
जो कुछ भी उन्होंने किया है वैसे ही उनके साथ हो गया है।
एक मिनट एक मिनट, तुम लोग अभी भी हाकान को मुजरिम समझ रहे हो?
हाँ बिल्कुल ऐसा ही सोच रहे हैं हम।
फिर वो दो लोग कौन थे? मतलब पुलिस ने उन दोनों के बारे में कुछ बताया? और जब उनके बीच में लड़ाई हुई तो
ये वही कहानी है जिस पर हक्कान ने हमें यकीन दिलाना चाहा।
तो उन्हें किसने मारा होगा?
क्या ये भी हकान ने किया होगा?
हाँ शायद।
मैं हैरान नहीं उस पे।
मैं थोड़ी देर बाद जलाल के घर जाऊंगा, उसकी बीवी से बात करूंगा। अगर तुम चाहते हो तो तुम भी चलना। चलो जो भी हुआ उसको जानने की कोशिश करते हैं।
ठीक है।
मिसेस इकबाल, आप भी रसूल के घर का पता लगाइए। उसके दोस्त, रिश्तेदार कहाँ हैं, सब कहाँ रहते हैं, कहाँ काम करते हैं, इन सब की डिटेल चाहिए मुझे। ये सब हक्कान तक पहुंचने में मदद करेगी।
आप फिक्र न करें, मुझसे जो हो सकेगा मैं वो सब करूंगी फरीद साहब।
डेनिस, मुझे कॉल करना जरूरी है, बस थोड़ी देर में निकलते हैं हम।
ठीक है।
हेलो,
तुम्हारा क्या फैसला है?
मेरा कोई फैसला नहीं है।
नाज़ली, मैंने तुमसे कहा था कि मैं वक्त ज़ाया करना नहीं चाहता। तुम्हें अभी फैसला करना होगा।
मुझे समझ नहीं आ रहा, ये बहुत बड़ा फैसला है, मुझे सोचने के लिए वक्त दो थोड़ा। मैं अचानक से तुम्हें इस बात का जवाब नहीं दे सकती। तुमने शादी का प्रपोजल दिया है, कोई छोटी बात नहीं है। अगर तुम्हें पता है तो मैं एक रेस्टोरेंट भी चलाती हूँ शायद। जैसे कि कल जो भी हुआ उसकी क्या वजह है मुझे नहीं पता।
ना तो मुझे रेस्टोरेंट में और ना ही जो कुछ कल हुआ मुझे उसमें दिलचस्पी है। मैं सिर्फ बुलुत के लिए सोच रहा हूँ। अभी फोन मुझे काटना होगा, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ।
शायद तुम बहुत बिजी हो।
हाँ ऐसा ही है, मैं एक नई डील करने वाला हूँ। अगर हो गई तो बहुत अच्छा होगा। हम्म चलो।
चलो सोंगल, अगर कोई भी जरूरत हो ना बेटा तो परेशान मत होना, बुला लेना मुझे। चलो बेटा हम लोग चलते हैं, अपना ख्याल रखना, जरा रास्ता देना। अच्छा भाई अल्लाह हाफिज। चलो चलो चलो, देर हो गई है।
बोलिए।
हेलो, हम जलाल की वाइफ से मिलना चाहते हैं, क्या वो आप हैं?
मैं हूँ, आप लोग कौन हैं?
मेरी ताज़ियत कबूल कीजिए, मैं फरीद असलान। जलाल काफ़ी टाइम से हमारे साथ काम कर रहा था। मैं जानता हूं कि ये ठीक वक्त नहीं है, लेकिन अगर आप हमें पाँच मिनट दे दें तो ये बहुत अच्छा होगा।
जलाल कभी भी मुसीबत से बाहर नहीं निकला था। मुझे उसने कुछ नहीं बताया, मगर मैं जानती थी। रात में कॉल आई और वो चला गया। दो तीन दिन नहीं आया। उसने तो कुछ नहीं बताया, लेकिन वो कुछ अच्छा काम नहीं कर रहा था। मैंने भी जिद नहीं की। मैं अपनी बीमार बेटी को लेकर अंकारा चली गई।
क्या आपने हाकान का नाम सुना है? हाकान ओंदर। जलाल ने कभी जिक्र किया आपसे?
मुझसे पुलिस ने भी पूछा था, जो उन्हें बताया वही आपको बताऊंगी। मैंने हक्कान को ना कभी देखा ना कभी सुना है।
रसूल को जानती हैं क्या आप? जलाल का करीबी आदमी था।
नहीं, मैं उसे भी नहीं जानती। लेकिन आप ये सब बातें क्यों पूछ रहे हैं? क्योंकि पुलिस ने ये केस बंद कर दिया था।
असल में मुझे लगता है कि जलाल का इस केस से कोई ताल्लुक नहीं है।
हाँ, मुझे भी ऐसा ही लगता है ये काम जलाल ने नहीं किया। मतलब वो छोटी मोटी चोरी तो कर सकता है, मगर ये सब नहीं। वो काम जलाल ने नहीं किया होगा। उन्होंने गरीब आदमी ढूंढ कर सारा इल्ज़ाम उस पर डाल दिया, मुझे ऐसा लगता है।
चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया। मैं आपकी बेटी के इलाज के लिए यहाँ पर दोस्त भेज रहा हूँ, उनको आप सब बता दीजिएगा।
बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह आपसे राज़ी हो।
अपना ख्याल रखिएगा।
आपका बहुत शुक्रिया।
आपका भी शुक्रिया।
इस काम में सबसे मासूम इंसान जलाल है, ये उसका काम नहीं है, पक्का यकीन है मुझे।
यार तुम कैसे सोच सकते हो ऐसा? उस आदमी ने बहुत सारे गलत काम किए हैं। उसकी बीवी हमें मुकम्मल तौर से आगाह नहीं कर रही।
कुछ भी ऐसा नहीं जैसा तुम देखते हो।
देखो, मुझे ऐसा लगता है कि उसने जलाल को काम से निकाला था। जलाल को बहुत गुस्सा आया और उसने उसे डराया भी। इस बात के बहुत सारे सबूत भी हैं, तुम जानते हो। और हाँ, रसूल को ढूंढो, उसके साथ मिलकर ये प्लान बनाया उन्होंने। गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ और सब के सब मर गए। उसके बाद जलाल भी इंतकाम लेने के लिए आया।
इतने बड़े प्लान जलाल नहीं बना सकता, ना ही वो ऐसा कर सकता है। अगर वो इंतकाम लेना चाहता तो हथियार से भी ले सकता था।
ठीक है, मगर उस आदमी को दुनिया जानती है। शायद वो इसी तरह से बदला लेना चाहता हो और शायद उसे ये आइडिया भी रसूल ने दिया हो। ऐसा भी तो हो सकता है ना? बताओ मुझे।
ठीक है, फैसला देने में हम जल्दी कर रहे हैं, पहले सब चीजों का पता लगाना बेहतर है। आखिर में मैं ही सही निकलूंगा, देखना तुम।
फरीद, मैं तुमसे एक बात करना चाह रहा था किसी और बारे में। तुम हमेशा हकान के अगेंस्ट रहते हो। मैं मानता हूं कि वो दुनिया का सबसे मासूम इंसान नहीं है और शायद कभी भी ना रहा हो, मगर वहां पर सबूत कुछ और बता रहे हैं। इस मामले में उस पर शक करना मुनासिब नहीं होगा।
ठीक है, सारे सबूत आने दो, उसके बाद ही बात करेंगे।
तुम्हारे दिमाग में कुछ और है। तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई इंसान तुम्हारे बारे में क्या सोचता है। बस तुम जो सोचते हो सबसे बेहतर वही होता है। तुमने अपने रूल्स रखे हुए हैं और तुम चाहते हो सब तुम्हारे रूल्स को फॉलो करते हो।
क्या तुम मुझसे लड़ना चाहते हो? हम्म, ये सिर्फ हक्कान का मसला नहीं है, समझे?
हाँ, नहीं है। मैं चाहता हूं तुम नाज़ली को अज़ियत देना बंद कर दो।
क्या बकवास कर रहे हो तुम?
उसे माफ कर दो, माफ। उतार दो उसके कंधों से ये बोझ। तुम्हारी इन हरकतों की वजह से वो लड़की कितनी परेशान है पता है तुम्हें? देखो फरीद साहब, ऐसे नहीं चलेगा, समझे?
ये सब मेरा और नाज़ली का मामला है, तुम इसमें दिलचस्पी ना लो।
मुझे नाज़ली के हर मामले में दिलचस्पी है और वो रहेगी।
डेनिस, क्या करना है ये मत बताओ मुझे। बहुत सारी चीजें हैं जो तुम्हें नहीं पता।
Nazlı, इतना सोच क्यों रही हो? तुम हाँ या ना भी कह सकती हो।
मेरे ख्याल से ये कोई आसान फैसला नहीं है।
तुम मुझे और कितना इंतजार करवाओगी?
मेरे दिमाग में कुछ सवाल हैं, उनके जवाब देना जरूरी है। मैंने सब कुछ लिख दिया है, बस हो गया।
ठीक है, पूछो।
यहाँ पर पूछूं? सब हैं यहाँ पे, बहुत लोग हैं। आलिया भी आ गई है।
हेलो, फतूश नहीं है क्या?
ठीक है, उस मीटिंग रूम में बात करते हैं, चलो।
नहीं, थोड़ा सब्र तो करें।
ठीक है, तो क्या करें बोलो?
आलिया आ रही है।
अरे अरे वाह, क्या कर रहे हो तुम?
ठीक है, मैं कैफे चला जाता हूँ, तुम वहीं आ जाना। आलिया, मुझे कंपनी जाना है, मिलते हैं जल्दी।
क्या हुआ? क्या हुआ इसे?
क्या हुआ?
क्या क्या हुआ? वो चला क्यों गया?
आह, फरीद का तो तुम्हें पता ही है ना, कितना जिद्दी है वो। आ, उसने एक कसाई की दुकान ढूंढी है जहां से रेस्टोरेंट में गोश्त आएगा। वैसे मैं कर सकती थी, लेकिन वो खुद देखना चाहता था जाके।
हाँ, यानी कोई और बात नहीं।
क्या होगा? मुझे लगता है कि फरीद नहीं कर सकेगा, मुझे भी उसके साथ जाना चाहिए। फिर मिलते हैं।
उस कसाई को भी देखना चाहिए, क्या कह रहा है, क्या कर रहा है।
मेरा बहुत इंतजार किया।
इंपॉर्टेंट नहीं है।
रेस्टोरेंट से निकलना बहुत मुश्किल होता है।
फरीद से सीक्रेटली मिलने आई हैं। <laughs> अच्छा है।
तुम नोटबुक नहीं लाई क्या?
सब मेरे दिमाग में है।
ठीक है, जो तुम पूछना चाहती हो पूछो।
तुम इतना सुकून से कैसे बैठे हो? ऐसा लग रहा है कोई ऑफिस मीटिंग चल रही है।
मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि तुम इतनी देर क्यों कर रही हो। ऐसा तो नहीं है कि पहली बार झूठ बोल रही हो, उससे पहले भी तो बहुत झूठ बोले हैं।
अगर ये बात तुमने फिर से मुझसे कही तो जाकर खुद अपने लिए कोई दूसरी लड़की ढूंढ लेना।
देखो नाज़ली, हमारे बीच ऑलरेडी बहुत कुछ हो चुका है। हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं। हम सबको यकीन दिलाना चाहते हैं कि हमारी शादी हो गई है। ठीक है, ये आसान नहीं है, हालांकि मैं सोच रहा हूं कि ये हम कर सकते हैं।
नॉर्मल लोग एक दूसरे से मोहब्बत करके शादी करते हैं, इसलिए हम यकीन करते हैं। और तुम्हें तो मेरे अंदर बहुत सिंपैथी दिख रही होगी ना, हर कोई समझ जाएगा।
मैं ऐसे बिहेव करूंगा, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं, हर कोई इस पर यकीन कर लेगा। तुम ऐसा कर सकती हो, बताओ।
मोहब्बत करने जैसा।
कर सकती हूँ, मतलब अगर थोड़ी सी कोशिश करूँ तो कर सकती हूँ। शायद बहुत कोशिश करनी होगी।
ठीक है, चलो फिर हम दोनों ही कोशिश करते हैं। चलो फिर सवालों पर आते हैं।
ठीक है, आ जाते हैं। मेरे पास बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन अभी लगता है कि बीस पच्चीस सवाल काफी होंगे बस। फ्यूचर में और डिस्कस कर लूंगी।
चलो पूछ लो नाज़ली।
मानो हमारी शादी हो गई, हम एक ही घर में रहेंगे क्या?
मतलब शादीशुदा जोड़े एक ही घर में रहते हैं।
मैं कहना चाहती थी असल में मैं कहाँ सोऊंगी?
तुम फिक्र न करो नाज़ली, हम ये डिसाइड कर लेंगे। हम एक कमरे में नहीं रहेंगे, हम घर भी तो बदल सकते हैं। आखिर में हम एक फैमिली होंगे, हमें एक घर की जरूरत होगी।
फैमिली?
फैमिली।
मैंने अभी तक फैसला नहीं किया है। अब सबसे इंपॉर्टेंट सवाल करते हैं,
उसी का इंतजार कर रहा हूं।
कितने वक्त तक ये शादी चलने वाली है?
मैं इसी सवाल का इंतजार कर रहा था।
मैं कुछ पूछ रही हूँ, मुझे पूरी जिंदगी इस एग्रीमेंट को फॉलो करना होगा।
जब मैं हक्कान के काम को खत्म कर दूंगा तो ये शादी भी खत्म हो जाएगी।
दो महीने, छह महीने, दो साल, कितना?
मुझे नहीं पता नाज़ली, जब तक मैं ये साबित नहीं कर देता कि हक्कान मुजरिम है, या तो एक महीने या फिर एक साल, शायद और भी ज्यादा।
ठीक है, हमारी शादी के दौरान क्या हम किसी और से मिल सकते हैं?
ये एक असली शादी नहीं है, इसलिए तुम्हें वफादार होने की जरूरत नहीं है।
ऐसा नहीं है, मतलब कोई देख ले, सुन ले, पता चल जाए, हमारा झूठ पकड़ा जाएगा।
ठीक है नाज़ली, यहां कोई और नहीं होगा, लेकिन ऐसा तुम्हारे लिए भी है।
मजबूरन ऐसा ही होगा क्या?
ऐसा ही होगा। हो गया,
बस इतना ही था। अगर मेरे दिमाग में कोई और सवाल आया तो पूछूंगी।
अभी फैसला नहीं किया तुमने?
नहीं किया मैंने, थोड़ा और सोचना है मुझे। चलो अब उठते हैं, रेस्टोरेंट भी जाना है वापस।
यूसुफ।
जी फरीद साहब।
बिल ले आओगे क्या?
जी बिल्कुल।
खुशामदीद नाज़ली, मैं घर के पास था इसीलिए तुम्हें यहां आने का कहा।
शादी करते हैं।
पक्का? तुम होश में तो हो?
मैं अपने होश में ही कह रही हूँ, जल्दी शादी कर लेते हैं और देर नहीं करनी।
तुमने थोड़ी देर पहले कहा था कि तुम्हें थोड़ा और टाइम चाहिए, इसलिए पूछ रहा हूं मैं।
ब्लू ताज रेस्टोरेंट आया था, उसकी जगह यही है तुम्हारे पास। उसकी खुशी के लिए मैं इतना तो कर सकती हूँ ना, तो मैं करूंगी।
ठीक है, फिर डील डन हमारी।
ठीक है, उसके बाद क्या होगा? मतलब सब कैसे यकीन करेंगे, क्या कहेंगे? मतलब तुमने कहा था कि मुझे किसी चीज की फिक्र करने की जरूरत नहीं, कैसे कहेंगे हम लोगों को? कैसे होगा सबको यकीन?
नाज़ली, हम कुछ ना कुछ निकाल लेंगे, मेरे ख्याल से इतना पागल होने की जरूरत नहीं है।
कैसे करेंगे? क्या कहेंगे लोगों को कि हम शादी कर रहे हैं?
हाँ, ये करेंगे।
ऐसा कुछ नहीं है, सब बहुत शौक होंगे। कैसे करेंगे, कैसे होंगे इवेंट्स, कैसे शादी के लिए प्रपोज किया, क्या जवाब दूंगी मैं?
तुम्हारा क्या आइडिया है?
मेरा ख्याल है हमें एक कहानी बनानी चाहिए, जो पूछे उससे बता देंगे। अगर हम दोनों ने अलग अलग कहानी बताई तो सबको पता चल जाएगा।
ठीक है, शुरू करो कहानी बताना।
जैसे कि मैं रेस्टोरेंट में हूँ, ऐसे बहुत लेट हो गया और मैं बाहर जा रही हूँ, अकेले सुनसान सड़क पे जा रही हूँ, वहां पर तुम आ जाते हो गुलाब के फूल लेकर।
कौन से फूल लेकर आ रहा हूं मैं?
सच में कोई यकीन नहीं करेगा, बस तुम ऐसे ही सीधे आ जाओ।
ओहो, उसके बाद?
उसके बाद उसके बाद बैठ के बातें शुरू करना कि हमारे बीच में कितने सारे प्रॉब्लम्स थे। तुमने मुझे कहा कि चलो सब छोड़ के शादी कर लेते हैं।
मैं ऐसी बातें नहीं करता जैसे प्यार वाला हक।
तुम ही बताओ फिर।
मैं तुमने मुझसे बार बार माफी मांगी, तुमने कहा कि तुम्हें बहुत अफसोस है, तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो और तुमने मुझे किस भी किया।
नहीं, मैं ऐसा नहीं कहूंगी, मुझे बिल्कुल मंजूर नहीं है।
तो कैसा करें हम? हम जिंदगी भर नहीं कर सकते थे।
ठीक है, हम आएंगे, बैठेंगे, बात की हमने और दोनों ने मिलकर फैसला कर लिया।
और उसके बाद मैंने तुम्हें शादी के लिए प्रपोज कर दिया।
बिल्कुल यही।
हम जल्दी में हैं नाज़ली, कुछ दिनों बाद हम निकाह के टेबल पर बैठे होंगे।
फरीद, कौन यकीन करेगा कि तुमने मुझे प्रपोज किया है?
तो कैसे शादी के लिए प्रपोज करूं मैं, तुम बताओ।
मैं रेस्टोरेंट में हूँ, मेरी जिंदगी रेस्टोरेंट में गुजरी है और कोई सीन नहीं है।
दोबारा रेस्टोरेंट? ठीक है नाज़ली, रेस्टोरेंट के आगे बताओ।
मैं उस दिन रेस्टोरेंट में थी, तुम आए वहां पर हाथों में फूल लेकर। यार फूल तो चाहिए होंगे ना प्रपोज करने के लिए। उसके बाद मैं तुम्हें देखकर बहुत खुश हुई, बहुत पुरसुकून, मगर मैंने किसी को नहीं बताया। हम दोनों सीक्रेटली मिलते थे। उसके बाद तुमने मुझे कहा कि नाज़ली, मैंने तुम्हारी जैसी लड़की आज तक नहीं देखी। मैंने भी कहा ठीक है, और हम गाड़ी में बैठ के चले गए।
गाड़ी के बारे में भी बताना होगा, ये भूल गई क्या तुम?
ऐसे कैसे भूल गए? सब बताना होगा, लड़कियां बहुत सवाल पूछती हैं, हमें ये सब डिटेल्स भी देखनी होंगी।
ठीक है, गाड़ी से आगे चलो।
उसके बाद उसके बाद मैंने चलना शुरू कर दिया।
ये नहीं खत्म होने वाला।
हम पेड़ों के बीच में थे, आसपास कोई नहीं था, सिर्फ हम दोनों थे। मैं बहुत सरप्राइज हुई। मैं तुमसे सवाल पूछ रही हूँ मगर तुम मुझे जवाब ही नहीं दे रहे हो। मैं बिल्कुल सरप्राइज्ड हूँ। उसके बाद पेड़ों के बीच में लाइट जलती देखी मैंने। मैं उसकी तरफ चलने लगी और वहां एक बाग भी था, खूबसूरत सा। उस बाग में फूल, गुब्बारे और गुलाब की पत्तियां भी थीं। सब तुमने किया था।
ये सब मैं कर रहा हूं।
उसके बाद तुमने मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझे अंदर लेके गए, अंदर परियों की तरह। उसके बाद मैंने अपनी आंखें बंद करी। उसके बाद हम एक दूसरे के करीब आ गए, ऐसे और धीरे धीरे करीब आने लगे। करीब आए और फिर
अब हम किस करने लगे हैं?
नहीं, तुमने फिर घुटनों पे बैठ के मुझे प्रपोज किया।
फरीद असलान घुटनों पर बैठेगा।
क्यों, घुटनों में दर्द होता है क्या?
नाज़ली, मेरे ख्याल से ये बहुत है। मैं एग्रीमेंट के बारे में सोच रहा हूं।
देखो, वो हम दोनों सोचेंगे। अगर तुमने कुछ गलत बोला तो हम पकड़े जाएंगे।
नहीं, मैं नहीं भूलूंगा। मुझे काम पर जाना है, तुम चाहो तो मैं तुम्हें छोड़ देता हूं।
नहीं, कोई जरूरत नहीं है, मैं खुद चली जाऊंगी।